Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को गुरु पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ये गुरु पूर्णिमा आप लोगों के लिए बहुत सारे खुशियाँ लाए, प्यार लाए, आप लोगों को सही मार्गदर्शन कराए, ठीक है। इस गुरु पूर्णिमा के बाद ऐसा ही होगा भी आपके साथ, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पे कुछ जो पावरफुल आपके पोर्टल है वो आप जानते हैं 777, ठीक है। आज Full Moon है, ये बक Full Moon भी है, ठीक है, और आज गुरु पूर्णिमा भी है। और आप जैसे जैसे इस पोर्टल की एनर्जी में आएंगे, आप देखेंगे कि आप हाईली अलाइनमेंट की एनर्जी में आ रहे हैं, ठीक है। और स्पेशली जो अभी मुझे एनर्जी आ रही है Twin फ्लेम्स की, बहुत ही ज़्यादा बैलेंस्ड डीएफ की आ रही है। बट जो अभी न्यूली अवेकन सोल हैं या इस जर्नी में अभी अभी आए हैं या आपकी अवेकनिंग इसी ईयर में हुई है, आपको कंफर्म हुआ है कि आप Twin फ्लेम जर्नी में हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो रहेगा। और यहाँ पर जो अभी 2023 में आए हैं अवेकनिंग में या आपको Twin फ्लेम जर्नी पता चली है, तो ये थोड़ा सा आपके लिए सोल पर्जिंग लेकर आएगा, पेन लेकर आएगा, ठीक है। आपको आ, शेक किया जाएगा पूरी तरीके से, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा इस टाइम में हेडेक, स्टोमक एक और बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब फील कर सकते हैं। जो पीछे हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ अभी, ठीक है। बट जो बहुत जर्नी में आगे हैं वो उनको तो अब कुछ गाइड करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब ऐसी डीएफ खुद अब अपने आप को गाइड करना सीख गई हैं, अपने सॉल्यूशन को अपने अंदर ही ढूंढ पा रही हैं कि उन्हें अब क्या करना है, कैसे जाना है, कैसे चीज़ों को हैंडल करना है, कैसे खुद को संभालना है, ठीक है। तो ये जो Full Moon है, ठीक है, आ, जैसे कि एक हिरन होता है, हिरन के अंदर एक कस्तूरी होती है और उसकी महक जो है उसको बाकायदा आती है हर तरफ से, ठीक है। उसको ये लगता है कहीं बाहर से ये खुशबू आ रही है, ठीक है, और इस खुशबू के पीछे पीछे ये भागता भी है, बट इसको ये नहीं पता है कि ये कस्तूरी उसके अंदर ही है। तो ये जो बक Full Moon है आपके डिवाइन मैस्कुलाइन के लिए, या जो नई अवेकन सोल हैं उनके लिए, या जो जर्नी में काफ़ी हाईली असेंडेंट डीएफ हैं उनके लिए भी आप देखोगे कि आप खोज अब जो करोगी, आप खुद के अंदर की खोज करेंगी। आपके डीएम भी अब कहीं ना कहीं अन, अपने अंदर की खोज करेंगे, अपने अंदर जाएँगे। मतलब हर सब कुछ आपके अंदर है। आप बाहर की दुनिया आ, को देख रहे हैं, बाहर की चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं, बाहर खुशियाँ ढूंढ रहे हैं, चाहे डीएफ हो चाहे डीएम हो। अब आप अपने अंदर जाओगे, आपको ये सब एहसास होगा, रियलाइज़ होगा कि सब कुछ तो हमारे अंदर ही है। अभी तक हम जो चीज़ों के पीछे भाग रहे थे, दूसरों से एक्सपेक्टेशन कर रहे थे, दूसरों को खुशियों से बांधने के लिए, दूसरों को कंट्रोल करने के लिए, दूसरों पे डिपेंड रहने के लिए, ये सब चीज़ें आपकी रिवील होंगी। आपकी यहाँ पर बहुत ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सन और साइरस का कंजक्शन भी होगा और ये स्पिरिचुअल सन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो अपनी जो अर्थ है, साइरस, सन और अर्थ, हमारी साइरस स्टार से कहीं ना कहीं अलाइनमेंट में आएँगे और हाईली स्पिरिचुअल जो डी एफ डी एम है, ठीक है, या जो भी स्पिरिचुअल सोल हैं ट्विन फ्लेम्स के अलावा भी, उन पर इसका इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पावरफुल पड़ेगा और जो ट्विन फ्लेम कपल्स हैं उन पर भी इसका इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली देखने को मिलेगा। आपकी स्पिरिचुअल अवेयरनेस काफ़ी बढ़ेगी, आपकी थर्ड आई एक्टिवेशन, आपका हार्ट चक्रा एक्टिवेशन, आपकी इंट्यूशन पावर इंक्रीज़ होगी। बट जो डीएफ जर्नी में अभी आई हैं या जर्नी में पीछे हैं, तो आपके जितने ज़्यादा ब्लॉकेज होंगे, जितने ज़्यादा इशू होंगे, उनको ला लेकर आपको हैवीनेस बहुत ज़्यादा फील होगी अपनी बॉडी में। आपको पेन, ऐसा पेन बिल्कुल चुभने वाला, ठीक है, आप ऐसे पेन को फील कर सकते हैं इस टाइम पीरियड में। बट जो डीएफ काफ़ी जर्नी में आगे जा चुकी हैं, ठीक है, उन डीएफ के लिए ये कुछ नई सौगात लेकर आएगा। आपने जो रिसर्च की है खुद की, या आप खुद के अंदर गए हो, आपने खुद को जाना है, खुद को पहचाना है, सेल्फ लव में आ गई हो आप, ठीक है, अनकंडीशनल लव में आ गई हो, फॉरगिवनेस में आप आ गई हो, ठीक है, कॉन्फिडेंस आपके अंदर पहले से ज़्यादा है, चीज़ों को आप हैंडल कर पाते हो, ठीक है। तो ये डीएफ अब हाईली स्पिरिचुअल डीएफ होंगी। आपकी एबंडेंस दिन पे दिन बढ़ती जाएगी, आपका फोकस खुद पर दिन पे दिन बढ़ेगा, अपने इशू ब्लॉकेज को आप रिकॉग्नाइज कर पाओगे, अपने ब्लॉकेज इशू को समझ पाओगे, ठीक है, कि अब मुझे कैसे क्या हील करना है, कैसे खुद को बैलेंस करना है। और जो डीएफ बहुत टाइम से किसी इशू को लेकर वर्क कर रही थी या बहुत पुराना कोई आपका इशू है, तो वो भी यहाँ पर हील होगा, ठीक है, क्योंकि इस सेवन सेवन पोर्टल में मैंने एक्सपीरियंस किया था कि बहुत टाइम पुराने जो भी आपके ब्लॉकेज होते हैं यहाँ पर सरफेस, अगर आपने पूरी एफर्ट डाला है उसको हील करने में, उसके बावजूद भी आ, कोई कमी रह गई है तो वो नेचुरली हील होगा आपका। परमानेंटली आप देखोगे कि वो चीज़ अब आपके अंदर से रिलीज़ हो चुकी है, चाहे वो आपका कुछ भी हो, ठीक है। तो ये Siruis Gateway ओपन हो रहा है, प्लस आपका सेवन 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 पोर्टल, अगर आप इसको ऐड करते हो तो ये आ, जो हमारा नंबर आता है वो आता है थ्री, और थ्री कहीं ना कहीं शो करता है जुपिटर को, सेवन नंबर कहीं ना कहीं शो करता है केतु को। तो दोनों ही आ, जो प्लैनेट हैं दोनों ही स्पिरिचुअलिटी को शो करते हैं। हाईली जो स्पिरिचुअल सोल होंगी अवेकनिंग में आएंगी और अवेकनिंग में काफ़ी आगे जाएंगी, ठीक है। ऐसे लोगों का स्पिरिचुअल आध्यात्मिक मार्ग पे जाना, आध्यात्मिक संगति को आ, लेना या ऐसे लोगों से कनेक्ट कनेक्ट होना जो लोग हाईली स्पिरिचुअल हैं, सोल मेट हो चाहे आपकी सोल फैमिली हो, आप वहाँ पे नेचुरली कनेक्ट होंगे, ठीक है। जैसे आज हम आपसे कनेक्ट हैं, आप हमसे कनेक्ट हो, ये भी एक सोल फैमिली है। न्यू फ्रेंड आपके लाइफ में आएंगे जो स्पिरिचुअल होंगे। लो एनर्जी के लोग यहाँ से आपकी लाइफ से जाना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ से आपका लॉइन गेट वे भी है, जो दोनों पोर्टल बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं Twin फ्लेम्स के लिए, ठीक है। तो जो आपका ये प्लेनेट है, आपका जुपिटर, आपका केतु, दोनों आपको स्पिरिचुअल पाथ पे लेकर जाएंगे। जुपिटर क्या शो करता है? मैरिज को, विजडम को, नॉलेज को, ठीक है, आपका एजुकेशन, ठीक है। और मैरिज की बात की जाए तो यहाँ पर बहुत सी डीएफ को कमिटमेंट, मैरिज कमिटमेंट ज़रूर मिलेगा और आपको या तो डीएम की तरफ से कोई ना कोई प्रपोजल हंड्रेड परसेंट मिलेगा, क्योंकि ये बहुत पॉजिटिव है, स्पेशली उन डीएफ के लिए जो अपने आप को हर एक लेवल पर बैलेंस कर चुकी हैं, आपने हर एक स्टेज को अपना क्रॉस कर लिया है, ठीक है, हर एक चैलेंज को आपने पास कर लिया है या आप उस चैलेंज से अब बाहर निकल चुके हो जो जो आपको दिए गए थे जर्नी में। आपका क्राइसिस का एरिया बिल्कुल हील हो चुका है, आपका पेन हील हो चुका है, आप अपने आप को बैलेंस करना सीख गए हो। ट्रिगर देखिए, ट्रिगर आपको मिलते हैं टाइम टाइम पर, बट अब ट्रिगर क्या है ये भी आपको समझ में आ रहा है, ट्रिगर में कैसे खुद को बैलेंस करना है ये सब समझ में आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अब आपकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, प्रॉब्लम आएगी पर उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको ही ढूंढना है, ये भी आपको बहुत अच्छे से आ गया है, ठीक है। कैसे निकालना है खुद को, कैसे प्रॉब्लम्स आती हैं हमारे लिए, कैसे चैलेंज आते हैं और कैसे उसको एक्सेप्ट करना है, ये सब आप समझ चुके। पहले आपको ये सब चीज़ें नहीं समझ में आती थी कि क्या चैलेंज है, क्या स्ट्रगल है। अगर कोई चैलेंज आ जाता था आप घबरा जाते थे, पैर को अपने पीछे कर लेते थे कि मैं, मुझसे नहीं होगा, मैं ये सब नहीं कर सकती या कर सकता हूँ, ठीक है, मैं अपने डीएम को कहीं और नहीं देख सकती, मैं अपने डीएफ को किसी और के साथ नहीं देख सकता। ये भी चैलेंज होता है। बट एक दिन आप इतने बैलेंस हो जाते हो कि डीएम अगर थर्ड पार्टी में हैं, कहीं भी हैं, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये होता है रियूनियन का स्टेट, तब डीएम आपके पास खुद आते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये दो पोर्टल बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो मैं बात कर रही थी जुपिटर का, ठीक है। केतु की बात की जाए तो डिटैचमेंट, सेपरेशन, डाइवोर्स और आपको जो थ्री डी से रिलेटेड चीज़ें हैं उनसे डिटैच करना और स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट करना। केतु जिनकी भी कुंडली में अच्छा होगा इस टाइम में, या जुपिटर बहुत अच्छा होगा, तो आप देखोगे कि आपकी प्रोग्रेस बहुत तेज़ी से हो रही है। आप हर एक हर एक एरिया में प्रोग्रेस प्रोग्रेस कर रहे हो। आप मेंटली बहुत ज़्यादा इतना खुद को स्ट्रॉन्ग कर चुके हो कि पहले की तरह आप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होते हो। छोटी-छोटी बातों पर आप अपना धैर्य नहीं खोते हो, ठीक है। आपका इनर डीएम डीएफ बैलेंस हो चुका है। जैसा कि मैंने आ, कल चैनलिंग की थी कि बहुत से लोगों का सोल मर्जिंग हो रही है। सोल मर्जिंग के बाद का जो आपका स्टेप आगे का है या जो लेवल है वो यूनियन का ही है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सी चीज़ें पॉजिटिव हैं, बहुत सी क्या सभी चीज़ें पॉजिटिव हैं, जैसे कि आपका बक Full Moon हो गया, गुरु पूर्णिमा भी हो गई और आपका अब सेवन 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 का पोर्टल भी है जो कि जुपिटर को शो करता है और केतु को शो करता है। और अगर आपकी कुंडली में केतु और गुरु दोनों एक साथ हैं तो तो सोने पे सुहागा है, क्योंकि ऐसा योग जिसकी कुंडली में बनता है वो आध्यात्मिक मार्ग पर जाता ही जाता है, ठीक है। तो ये था थोड़ा सा कुंडली के बारे में मैंने यहाँ पे बता दिया आपको। और अगर Twin Flame जर्नी की बात करूँ तो आपका चाहे केतु हो चाहे जुपिटर हो, दोनों ही आपको स्पिरिचुअलिटी की ओर लेके जाएंगे, चाहे आपके डीएम हो चाहे आप खुद हो, ठीक है। आप अगर नहीं भी इस मार्ग पे जा रहे हैं ना तो डिवाइन आपको ऐसे ट्रिगर देगा कि आप खुद उस पाथ पे आ जाओगे जिस पाथ पे ईश्वर आपको लाना चाह रहा है। आपको खुद मेडिटेशन में बैठाएगा डिवाइन, आप खुद बैठोगे कि नहीं मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मुझे मेडिटेशन करना ही करना है, मुझे इनर वर्क करना ही करना है, डीएम कहाँ है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे खुद को बैलेंस करना है, मैं अपने आप को परेशान नहीं कर सकती हूँ। ये खुद होता है एक, क्योंकि मैं अगर आपसे बोलती हूँ आप मेडिटेशन कीजिए, इनर वर्क कीजिए, आप कहते हैं मुझे नहीं करना है मैम, मैं नहीं कर सकती, ठीक है। तो डिवाइन आपको उस तरीके से ट्रिगर देगा जिससे आप मेडिटेशन में जाओगे ही जाओगे। ये वो डीएफ हैं जो थोड़ा जर्नी के पीछे हैं। और जो हाईली असेंडेंट डीएफ है उनको ये वीडियो भी नहीं सुनने की ज़रूरत है, क्योंकि वो इतना ज़्यादा बैलेंस हो चुकी हैं, उनको समझ में आने लगे हैं क्या पोर्टल होते हैं, क्या पोर्टल की एनर्जी होती है, कितने इंपॉर्टेंट पोर्टल्स होते हैं। तो उन डीएफ को भी आ, मेरा बहुत ही ज़्यादा मेरी तरफ से बधाई है, क्योंकि वो अपने यूनियन की ओर हैं। बट जो अभी अभी अवेकनिंग में आई हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो यहाँ पर जो भी न्यूली अवेकन सोल हैं, डीएम हो या डीएफ हो, डीएफ अपनी जर्नी में काफ़ी बैलेंस हो चुकी है, तो डीएम अवेकनिंग में चल रहे हैं, वो अब खुद की खोज करेंगे, अपने अंदर जाएंगे। उनका जो बाहरी एरिया है, जो चीज़ें उनको ट्रिगर कर रही हैं, वो इसीलिए उनको ट्रिगर कर रही हैं कि वो अपने अंदर जाएं, अपनी खुद की खोज करें। वो जो बाहर प्यार ढूंढ रहे हैं, बाहर चीज़ों पर बिलीव कर रहे हैं, वो सब उनके अंदर ही है, ठीक है। ये वो डी डीएम होंगे जो डीएफ अपना इनर वर्क अच्छे से कर चुकी हैं या कर रही हैं। और बहुत से डीएम डीएम एक ही लेवल पे आ चुके हैं। डीएफ हाईली स्पिरिचुअल है तो आपके डीएम भी हाईली स्पिरिचुअल हो चुके हैं, आपका फाइव डी में भी यूनियन हो चुका है, आपकी सोल मर्जिंग भी हो चुकी है, तो आप तो यूनियन अचीव करो, करोगे ही करोगे सेवन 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 पोर्टल में, ठीक है। तो ये बहुत सुंदर एनर्जी आ रही है और इस Full Moon पे आप आ, Full Moon की एनर्जी को पूरा पूरा बेनिफिट लें, खुद को बैलेंस रखें, मेडिटेशन ज़्यादा से ज़्यादा करें। अगर निगेटिविटी फील हो रही है तो निगेटिव एनर्जी रिलीज़ करने का कोई मेडिटेशन आप ज़रूर करें, मेडिटेशन में जाएं, ठीक है। और कोई इशू ब्लॉकेज है तो उस पर ध्यान दें कि कौन सी चीज़ आपको ट्रिगर कर रही है, ठीक है, उसको रिलीज़ करें मेडिटेशन में बैठ के। यहाँ पर D M D F O twin flames की जो एनर्जी रहने वाली है, सेल्फ रियलाइजेशन की एनर्जी रहने वाली है, ठीक है, हार्ट चक्रा एक्टिवेशन की एनर्जी रहेगी, थर्ड आई एक्टिवेशन की एनर्जी रहेगी और सोल मर्जिंग की एनर्जी चल रही है, जैसा कि मैंने बताया है, यूनियन की एनर्जी चल रही है। बट जो डीएफ यूनियन में हैं अभी, जिनको पता भी नहीं है Twin Flame जर्नी क्या होती है या Twin Flame जर्नी में है और डीएम से कनेक्ट है, तो यहाँ पे सेपरेशन के भी चांसेस है। ये बहुत ही न्यूली डीएफ के लिए है जो अभी अभी अवेकनिंग है, तो वो डिटैचमेंट में जाएंगी डीएम से, ठीक है, और हो सकता है आपका सेपरेशन भी हो यहाँ पर। तो ये सेपरेशन अब आपको प्रिपेयर करना है खुद को, अपने आप को बेस्ट वर्जन बनाना है।
ठीक है? ये मैंने जो बोला है ये उन डीएफ के लिए है जो अभी अभी जर्नी में अवेकन हुई हैं या जिनके अभी अवेकनिंग हुई है जनवरी फरवरी में, ठीक है 2023 में, उनके लिए मैं ये बोल रही हूँ। तो अब आप देख लीजिए आप किस स्टेज पर हैं, क्या आप इनर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको घबराना किसी तरीके से नहीं, आप किसी भी स्टेज पर हो, आप भी अभी आपको जो करना है वो सिर्फ और सिर्फ खुद पर फोकस करना है, ठीक है। तो मैंने हर डीएफ के लिए बता दिया जो काफ़ी असेंडेंट डीएफ है, ठीक है, जो चार पाँच साल से इनर वर्क कर रही है, दो साल से इनर वर्क कर रही है, तीन साल से इनर वर्क कर रही है, तो वो अपना यूनियन अचीव करेंगी। ये अगर आपने अच्छे से इनर वर्क किया है तो। ऐसा नहीं है आपने इनर वर्क नहीं किया है और चार पाँच साल आपके इस जर्नी में हो गए हैं तो आपका यूनियन हो जाएगा, नहीं। चार पाँच साल हो या दो साल हो या तीन साल हो, इनर वर्क के साथ आप चल रहे हैं तो आपका यहाँ पर यूनियन होगा, ठीक है। और जो अभी मिड जर्नी में है वो भी अपने यूनियन में आएंगे, आपको मिनी यूनियन मिल सकता है अपने डीएम की तरफ से, कोई कॉल मैसेज ज़रूर मिलेगा। और जो बहुत ही नई डीएफ है जो अभी इसी आ, साल आई है जर्नी में, तो उनको थोड़ा सा पेन देखना पड़ेगा, तो इस ये पेन भी आपको गेन कराएगा आगे जाकर, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।